हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करता हूं मैं आपका आपके अपने चैनल painting with Gyan पे और मैं हूं आपका दोस्त ज्ञान प्रकाश मिश्रा। तो दोस्तों, मधुबनी पेंटिंग की आज हमारी 25 क्लास होने वाली है और इसमें मैं आपको फेस में आइज़, नोज़, लिप्स, ईयर्स जो बनते हैं वो आपको बना के दिखाऊंगा और उसी के साथ ही फेस कैसे बनता है ये भी बताऊंगा। तो फ्रेंड, मैंने पिछले क्लास में भी आपको ये चीज़ें बना के दिखाई है। क्लास 15 जो थी हमारी, उसमें मैंने आपको आइज़, नोज़ वगैरह बना के दिखाए थे, लेकिन उसमें उतने उतना डिटेल से मैं नहीं बना पाया था। तो मैंने ये डिटेल से सारी चीज़ें आज शेयर किया, तो आप इसको देख सकते हैं। मधुबनी पेंटिंग क्लास 12 जो थी हमारी, उसमें मैंने फेस बनाना बताया है, तो आप उसे भी देख सकते हैं। तो फ्रेंड, इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक में डाल दूंगा, जहां से क्लिक करके आप वो वीडियो हमारी देख सकते हैं। तो वीडियो को स्किप मत करिए, एंड तक देखिए, वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो फ्रेंड, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आपको मधुबनी पेंटिंग सीखने में काफ़ी हेल्प मिलेगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जो है फ्रेंड, मैं आपको एक आइज़ बना के दिखाता हूँ। आइज़ बनाने के लिए सबसे पहले हम आईब्रो बना लेते हैं। आईब्रो देखिए इस तरीके से मैंने डबल लाइन करके बना लिया है। बना रहा हूँ आइज़ बनाने के लिए कर्व लाइन से, जैसे आंखों का ऊपरी हिस्सा होता है ऐसे हम ये बना रहे हैं। ये देखिए ऊपर से ऐसे ले लेंगे, थोड़ा सा कर्व करते हुए ऐसे, और फिर नीचे से बना लेंगे। बीच में आंखों की पुतली बना लेंगे। आंखों का पुतली राउंड में बनाना है हमें। तो ये देखिए इस तरीके से बना लेते हैं। और उसके बाद थोड़ा सा इसको ना डार्क कर लेते हैं, आउटलाइन कर लेते हैं डार्क सा। नीब से मैं बना रहा हूँ तो थोड़ा बहुत पतला बना है, तो थोड़ा डार्क कर लेते हैं। एक हम राउंड बना लेंगे इस तरीके से। ये पोर्शन हमें वाइट रखना है, बाकी जो है उसमें हम कलर भरेंगे। पलकें होती हैं उस तरीके से हम बना लेंगे, लाइन कर लेंगे छोटी छोटी इस तरीके से। ये देखिए लाइन कर लेते हैं हम, और फिर ऊपर आईब्रो में भी कलर कर लेते हैं। क्या करेंगे हम, आंखों की पुतली में ये ब्रश से मैं कलर भर लेता हूँ इस तरीके से। ये देखिए, तो एक आंख हमारी इस तरीके से तैयार है। तो दूसरा भी मैं आपको बता दे, आंखों का स्पेस हमें थोड़ा ज़्यादा रखना है, तो पहले हम आंख बना लेते हैं, आईब्रो हम बाद में बनाएंगे। उसके बाद आंखों के बीच में एक ये लाइन कर लेते हैं हम। ये ऊपर वाला पोर्शन जो होगा ये पलकें हो जाएंगी और नीचे जो है आंखें हो जाएंगी। इसमें भी हम पुतली राउंड में बनाएंगे, पुतली हमेशा राउंड ही बनता है, लेकिन ये हम कशनी स्टाइल में बनाएंगे। थोड़ा सा पहले आउटलाइन को डार्क कर लेते हैं इस तरीके से। ये देखिए पलकें बनाई है उसमें हम कशनी कर लेंगे, पलकों में ऊपर कशनी कर लेते हैं। और उसके बाद आंखों की पुतली में एक हम राउंड बनाएंगे और उसके चारों तरफ जो है कशनी कर लेंगे इस तरीके से। ये देखिए इस तरीके से हमने कशनी कर लिया। उसके बाद आईब्रो में भी कशनी कर लेते हैं। आईब्रो में हम कलर नहीं भरेंगे, कशनी करके बना लेते हैं। नंबर तीन पे देखिए, सबसे पहले हम आईब्रो के लिए एक लाइन खींच लेते हैं। ये हम डिज़ाइन वाली आंखें आपको बना के दिखाएंगे। पलकों पे जो डिज़ाइन जैसे हम डाल देते हैं, जैसे गौतम बुद्ध बनाते हैं या कुछ भी बनाते हैं, उसमें हम आंखों पे डिज़ाइन भी डाल देते हैं। ऊपरी हिस्सा बना के इस तरीके से, ये देखिए, और ऊपर पलकों का भी डिज़ाइन थोड़ा सा छोड़ देंगे। और नीचे मैंने पहले इसमें आंखों की पुतली बना ली है। पलकों पे थोड़ा डिज़ाइन कर लेंगे, पलकों पे डिज़ाइन करना है हमें। इस तरीके से हम पलकों पे डिज़ाइन कर लेते हैं और काफ़ी अच्छा लगेगा ये। हम पुतली में थोड़ा सा अलग डिज़ाइन डाल देते हैं। ये देखिए, बीच में पहले एक बड़ा राउंड करेंगे, फिर एक छोटा सा राउंड करेंगे। छोटे वाला राउंड हम भर लेते हैं पूरा और बीच का पोर्शन ये हम वाइट रखेंगे, बाकी बाहर का जो हिस्सा है ये सारा भर लेते हैं। देखिए ऊपर आईब्रो में कलर कर लेते हैं और आंखों में नीचे पलकें बना लेंगे। नंबर फोर पे फ्रेंड देखिए, ये डबल लाइन करके कशनी वाली आंख में बताता हूँ, जो सिंपल कई जगह लोग कशनी वाले डिज़ाइन में डाल देते हैं। इसमें हमें कुछ नहीं करना। ये देखिए इस तरीके से मैंने डबल लाइन करके मैंने ये आंख बना लिया और इसमें कशनी कर लेंगे। बीच में राउंड से शेप में करके पुतली बना लेंगे और पुतली में भी हम कशनी कर लेंगे। आईब्रो आप सीधा ऐसे कशनी वाला जैसे मैंने ऊपर नंबर टू पे बताया, ऐसा ही आईब्रो इसमें भी बनेगा, तो आप ऐसे बना सकते हैं। नंबर फाइव पे देखिए फ्रेंड, जब मैं माता दुर्गा की या माँ काली की का चित्र बनाता हूँ तो उसमें जो आइज़ बनते हैं वो मैं आपको बता रहा हूँ। ये थोड़े से तिरछे से शेप में बनता है, सीधा नहीं बनता है, तिरछे से शेप में हम बनाते हैं। तो देखिए आईब्रो भी मैंने ये तिरछे से शेप में बना लिया है इस तरीके से, और आंखें भी हम थोड़ी तिरछी सी शेप में बनाएंगे इस तरीके से बना के, और इसको काफ़ी डार्क कर लेंगे। ऊपर और नीचे का जो पोर्शन है डार्क बना लेंगे और पुतली राउंड में बना के, ये देखिए पुतली को राउंड में बना के कशनी कर सकते हैं, भर भी सकते हैं, लेकिन मैंने कशनी किया है और बीच में थोड़ा सा राउंड बना के और बीच में छोटा सा एक ब्लैक स्पॉट डाल लिया है और चारों तरफ वाइट रख के ये काफ़ी अच्छा लग रहा है। उसके बाद फ्रेंड हम nose बनाते हैं। ये देखिए nose कैसे कैसे बनेंगे। nose ये देखिए बिल्कुल पहला जो है सिंपल है, ऐसा एल शेप में मैंने बनाया है। ये देखिए इस तरीके से ये nose बहुत यूज़ होता है madhubani painting में और बिल्कुल सिंपल है, बनाने में भी आसान है। नंबर दो पे ये देखिए थोड़ा सा कर्व लाइन से लेके और ये अंदर को मुड़ा हुआ nose मैंने बनाया है, ये भी बना सकते हैं आप। नंबर तीन पे ये देखिए ये भी ऐसे ही है, जब हम साइड फेस बनाते हैं तो ये सारे nose हम बनाते हैं। तो नंबर तीन पे ये देखिए ये भी जो nose है इस तरीके से बना के अंदर राउंड कर दिया। इसमें इतना नोक मैंने नहीं निकाला है पहले वालों की तरह, थोड़ा सा दूसरी तरीके का है। नंबर फोर पे देखिए, ये एल से शेप में लेके अंदर राउंड कर सकते हैं। अब नंबर फाइव पे फ्रेंड जो मैं आपको nose बता रहा हूँ, ये देखिए, ये जब हम फ्रंट फेस बनाते हैं तब हम इसको बनाते हैं। तो हम क्या करेंगे, ऊपर से एक सीधी लाइन ला के थोड़ा सा नीचे से इसको राउंड से शेप में कर लेंगे। जी हाँ, इस तरीके से। नंबर सिक्स पे देखिए, ये यू की तरह बिल्कुल है, ऐसे आप बना लीजिए यू की तरह। नंबर सेवन पे फ्रेंड लाइन खींचिए, उसके बाद यहाँ पे जैसे थ्री लेटर होता है ऐसे हमने थोड़ा सा थ्री की तरह बना लिया है और दोनों तरफ से राउंड कर लिया है। इस तरीके से भी nose आप बना सकते हैं। नंबर एट पे देखिए फ्रेंड, मैंने दो बिल्कुल सिंपल लाइन खींची है बिल्कुल बराबर, और उसको थोड़ा सा ऐसे दोनों तरफ से राउंड लेते हुए ऐसे मिला दिया है। तो इस तरीके से भी जो है हम बना सकते हैं। नंबर नाइन पे देखिए यू बना के और दोनों तरफ से हल्का हल्का राउंड कर दिया है मैंने, तो इस तरीके से भी आप बना सकते हैं। नंबर टेन पे फ्रेंड ये देखिए थोड़ा सा एल शेप में ही है, लेकिन ये थोड़ा सा कर्व लाइन से बना हुआ है। ऐसे nose भी आप साइड फेस में बना सकते हैं। फ्रेंड मैं लिप्स बता रहा हूँ। नंबर वन पे बिल्कुल सिंपल एक छोटी सी लाइन होती है, इस ये लाइन भी लिप्स के लिए हम यूज़ करते हैं madhubani painting में। नंबर टू पे देखिए थोड़ा सा ये निकला हुआ लिप्स है, बाहर की तरफ निकला हुआ रहता है और ऐसे बनता है ये। नंबर थ्री पे देखिए एक लाइन करके ऊपर से थोड़ा सा राउंड से शेप में कर दिया और नीचे से ऐसे भी लिप्स बनता है। ये सारे साइड फेस में बनते हैं। फ्रंट फेस के लिप्स मैं आपको बता देता हूँ। ये देखिए नंबर फोर पे लाइन कर लीजिए और ऊपर से थोड़ा सा इस तरीके से लिप्स बना लीजिए और नीचे से राउंड से शेप में बना लीजिए, ये भी हो गया। नंबर फाइव पे देखिए बीच से थोड़ा सा ऐसे राउंडिश शेप में एक लाइन कर लीजिए और ऊपर से भी थोड़ा मिलाना नहीं है, थोड़ा सा ऐसे राउंड से शेप में बना लेंगे और नीचे से भी, ये देखिए, तो ये भी बना सकते हैं। नंबर सिक्स पे देखिए फ्रेंड, जब मुस्कुराता हुआ फेस बनाना हो तो आप ये वाला लिप्स यूज़ कर सकते हैं। ये तो वो भी ऐसे थोड़ा सा कर्व से लाइन में करके बनाया है और नीचे से थोड़ा ऐसे फैलाते हुए, देखिए अच्छा लग रहा है ये भी। नंबर सात पे साइड फेस का एक लिप्स मैं बता रहा हूँ आपको। ये देखिए एक लाइन खींच के जब मुस्कुराते हुए साइड फेस में आप बनाएंगे तो इस लिप्स को बना सकते हैं। थोड़ा सा राउंडिश शेप में है और ऊपर से भी थोड़ा राउंड करके ऐसे बनाया गया है, ऊपर उठा के और नीचे से भी, ये देखिए। नंबर एट पे जब सिंपल फेस में हम बनाते हैं फ्रंट फेस में तो ये लिप्स भी बना सकते हैं। ये देखिए जैसे दो वी के शेप में दो ऐसे आप बना लीजिए और नीचे से राउंड के शेप में, ये देखिए ये हमारे लिप्स बन गए हैं। अब हम आते हैं ईयर्स पे। ईयर्स देखिए फ्रेंड, साइड फेस हो या फ्रंट फेस हो, ईयर्स एक जैसे ही बनते हैं, उसमें कोई फ़र्क नहीं होता है। तो और ईयर्स जो है हम अंदर से या बाहर से दोनों तरफ से बना सकते हैं। तो ये देखिए लाइन खींच के और इधर से मैं ईयर्स ही आपको बना के दिखा रहा हूँ। इस तरीके से थोड़ा सा राउंड से शेप में शुरू करिए और थोड़ा बीच में दबाते हुए नीचे तक आके ऐसे राउंड कर दीजिए। बीच में दो या तीन आप लाइनिंग डाल सकते हैं, ये देखने में अच्छा लगता है। तो इस तरीके से आप बना सकते हैं। नंबर दो पे देखिए बिल्कुल सिंपल ऐसे मैंने राउंड से शेप में बना के दिखा दिया आपको, ऐसे भी आप बना सकते हैं।
नंबर थ्री पे ये देखिए, ये मैंने अंदर से करने के लिए दिखाया है कि अगर हम अंदर से बनाएं तो इस तरीके से इस शेप में बना सकते हैं। ये देखिए नंबर फोर पे भी वही है, सिंपल सा बना के मैंने तीन लाइनिंग कर दिया है। ईयर्स वैसे कॉमन ही बनते हैं, कोई इसमें फ़र्क नहीं होता है। नंबर फाइव पे देखिए डबल लाइन करके मैंने एक ईयर बता दिया है आपको, तो आप ऐसे सारे ईयर्स बना सकते हैं। ईयर्स में कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं होता है, दो लाइन कर लें, तीन लाइन कर लें, बिना लाइन के बनाएं, वो आपकी इच्छा है। अब इन सबको मिला के मैं आपको फेस बनाना बता देता हूँ, जिससे आपको समझ आ जाएगा कैसे बनाना है। तो नंबर एक पे ये देखिए, एल से शेप में लेके मैंने ये ऊपर फोरहेड से स्टार्ट करते हुए nose बनाते हुए नीचे बिल्कुल सिंपल जैसे लाइनिंग वाली लिप्स बनाते हुए ये देखिए ये मैंने बना लिया है। और इसके बाद आंखें जो सिंपल वाली पहले मैंने बनाई है वही मैं यहाँ पे बना रहा हूँ, बिल्कुल वैसे ही। ये देखिए कैसे बन रहा है ये, तो ये मैंने बना लिया है, अच्छा लग रहा है ये। ऐसे बना के आप बना सकते हैं। नंबर दो पे देखिए, ये एल से शेप में जो अंदर को गया वो अंदर को मुड़ा हुआ सा nose है उसको बनाएंगे। फोरहेड से स्टार्ट करके ये इस तरीके से अंदर को मोड़ते हुए nose बना लेंगे। लिप्स जो देखिए नंबर दो पे मैंने आपको दिखाया है वही वाला मैंने यूज़ किया है, ऐसे बना सकते हैं आप भी। और आईब्रो बिल्कुल कशनी वाला, आइज़ बिल्कुल कशनी वाला मैंने इसमें आपको नंबर टू वाला बना के दिखा दिया है। नंबर थ्री पे फ्रेंड मैं आपको नंबर थ्री वाला ही nose बनाया है मैंने, और आइज़ भी नंबर थ्री पे जैसे हमने बनाया था वैसा बनाया है। लिप्स भी नंबर थ्री का बना के आपको बता दिया है। ये देखिए, इससे आप ऐसा फेस बना सकते हैं। थ्री नंबर को जोड़ के मैंने ये सारा बनाया है। नंबर टू का फेस जो है वो थोड़ा सही नहीं बना था, तो मैं आपको फिर से बना के दिखा देता हूँ। ये देखिए इस तरीके से फोरहेड से स्टार्ट करेंगे, अंदर को दबाते हुए nose अंदर को मुड़ता हुआ बनाएंगे और लिप्स इस तरीके से आप नंबर टू वाला बनाएंगे। ये देखिए मैंने बना दिया है। अब नंबर फोर पे जो है मैं फ्रंट फेस आपको बना के दिखा रहा हूँ। फ्रंट फेस देखिए, पहले हम एक राउंड बना लेंगे। ये डॉट करके भी बना सकते हैं आप ऐसे, अगर आपको नहीं आता है तो, या आप पेंसिल से बना रहे हैं तो आप बना सकते हैं। देखिए राउंड मैंने बना लिया है। इसमें थोड़ा सा इधर बालों का शेप दे देता हूँ मैं। उसके बाद इसमें आंखें, आईब्रो सारा जो है मैं कशनी वाला बना रहा हूँ, ये देखिए। और nose जो है, जो मैंने फर्स्ट nose आपको नंबर फाइव पे बताया है वो वाला nose बना रहा हूँ। ये देखिए इस तरीके से दो लाइन करके दोनों तरफ से और ऐसे राउंड शेप करके इसमें हमने ये शेप बना दिया है। ये देखिए ये nose बन गया। और आइज़ जो है डबल लाइन से हम करके बता रहे हैं, इसमें कशनी वाला नो आइज़ है ये। इस तरीके से आप बना सकते हैं।
नंबर फाइव पे एक फ्रंट फेस ही बना रहा हूँ मैं और बिल्कुल सिंपल nose, eyes nose वाला बना रहा हूँ। ये देखिए राउंड बना लिया है मैंने और इसमें हमने थोड़ा सा बालों का स्टाइल दे दिया है। और ये देखिए आईब्रो बनाते हुए यू से शेप में मैंने nose बना लिया है, फिर दोनों आंखें बना लेते हैं इस तरीके से और लिप्स मुस्कुराते हुए बनाएंगे इसमें। ये देखिए लिप्स बना दिया है मैंने। अब फ्रेंड मैंने आपको ईयर्स बना के नहीं दिखाया, ईयर्स बना के दिखा देता हूँ। ये देखिए नंबर एक पे इस तरीके से ईयर्स ऐसे मैंने साइड से बाहर से लगाया है और नंबर दो पे मैंने अंदर से भी जो ईयर्स बनता है तो वो बना दिया है, नंबर तीन में भी। और ये देखिए नंबर फोर पे मैंने कशनी वाला जो है ईयर्स लगा के दिखा दिया है आपको। पे मैंने ईयर्स बना के आपको दिखा दिया। तो इस तरीके से आप फ्रेंड बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अगर कुछ भी चीज़ आपको समझ में नहीं आती तो कमेंट करके आप हमसे पूछ सकते हैं। मधुबनी पेंटिंग की क्लासेस भी करवाता हूँ। अगर आपको ऑनलाइन क्लास लेना है तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं या आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं या ईमेल कर सकते हैं। तो अगर आपको ऑनलाइन क्लास लेना है तो आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। तो फ्रेंड आज की वीडियो में बस इतना ही, लेकिन अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो हमारी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और शेयर करें। Thank you.